Hello traders, welcome to my new video. So आज फिर मैं कोई एक नई वीडियो के साथ आया हूँ, ठीक है। वैसे ही सब कुछ डीपली मैंने price action को एनालाइज करके कुछ ट्रेड्स ली हैं, जिन ट्रेड्स को मैं डीपली एक्सप्लेन करने की कोशिश करूंगा। कई भाइयों की रिक्वेस्ट आ रही थी कि मेरे को बताओ कि मार्केट में कैसे आपने चीज़ें को एनालाइज करते हो और वीडियोस लाओ, मेरे को हमारी बहुत हेल्प होती है। मुझे बहुत अच्छा लगता है इस चीज़ों से कि हाँ मेरे सिखाने से मैं इस तरीके से सिखा पा रहा हूँ कि हाँ लोग काफ़ी सेटिस्फाइड है मेरे सिखाने से और मेरे को मोटिवेट करते हैं। सो अगेन मैंने आज कुछ ट्रेड ली हैं तो जिसको मैं डीपली एक्सप्लेन करने की कोशिश करूंगा, ठीक है। तो ध्यान से देखना, बिल्कुल एक एक पॉइंट को समझने की कोशिश करना, ठीक है। तो मैंने जो ट्रेड लिया यूरो जेपीवाई है, यूरो जेपीवाई पे आज मैंने ट्रेड ली है, ठीक है। तो मैं वीडियो प्ले करता हूँ, मैंने रिकॉर्डिंग कर रखी है, उस वीडियो को मैं सारी एक्सप्लेन करने की कोशिश करूंगा ए टू जेड कि मैंने क्या क्या चीज़ें देख के ट्रेड ली है। हमेशा की तरह बहुत ज़्यादा डीपली एक्सप्लेन करने की कोशिश करूंगा। अगर एक बार समझना है तो दोबारा देखो, दोबारा देखो, डेफिनेटली चीज़ें समझ आएंगी। मैं जितना हो सकता है मार्केट के अंदर ज़्यादातर चीज़ें बताने की कोशिश करता हूँ, ठीक है ना। अब देखो, बुरा ना मानना, हर एक चीज़ तो नहीं बताई जा सकती कि क्योंकि मेरे क्योंकि अगर आपको कोई भी चीज़ कॉन्सेप्ट को डीपली समझना है उसके लिए फिर आपको कोर्स मेरा बाय करना पड़ेगा। लेकिन जितनी चीज़ें मैं बता सकता हूँ वो चीज़ें मैं डेफिनेटली बताता हूँ, ठीक है ना। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो मैंने यहाँ पर वीडियो प्ले करी है, ठीक है। मार्केट में मैंने क्या किया, एक मिनट में दिखा रहा हूँ, देखो ध्यान से। मार्केट के अंदर क्या चल रहा है, मैंने देखा मेजर ट्रेंड अप है। यहाँ पर क्या बना, यहाँ बना triple top pattern. Triple top pattern बनने के बाद मार्केट ने यहाँ से क्या किया, यहाँ से यू टर्न किया। अब मार्केट डाउन डायरेक्शन में है, मार्केट डाउन डायरेक्शन में है, ठीक है ना। इसका मतलब अगर आप पुट के ट्रेड लेंगे तो ज्यादा बेनिफिशियल रहेगा, अगर आपको अभी डीपली price action नहीं आता तो, ठीक है ना, कि हाँ मेरे को किसके साथ जाना है किसके साथ नहीं जाना, मार्केट यू टर्न कब करती है, स्टक एरिया कब क्रिएट हो जाता है, मोमेंटम कब बनता है, कहाँ ट्रेड करनी है कहाँ नहीं करनी, हर एक लेवल्स की वैल्यूज, अगर ये चीजें नहीं पता तो आप डायरेक्शन के साथ ही ट्रेड करने की कोशिश करो, ठीक है ना। अब देखो मैं आपको वीडियो स्टार्ट होने से पहले एक मिनट एक चीज बताता हूँ। देखो जैसे हमारी ट्रेडिंग फील्ड में बोला जाता है trend is your friend, always go with the trend, यही बोला जाता है ना। लेकिन ध्यान से समझो, ट्रेंड अलग चीज है, लेकिन ट्रेंड के अंदर जब डायरेक्शन चेंज हो जाती है वो अलग चीज है। आपको ट्रेंड भी देखना होगा और डायरेक्शन भी देखनी होगी। अगर मान लो ट्रेंड अप का है लेकिन डायरेक्शन चेंज होगी, अब एक एक्टिव फेस में चल रहा है, तो ये तो है नहीं जो बोलते हैं always go with the trend, trend is your, is your friend. तो क्या मैं ट्रेंड के हिसाब से करेक्शन में भी कॉल की ट्रेड लूं? हम तो ट्रेड तब लेंगे ना जब हमारे को पता लग गया मार्केट में यू टर्न हो गया, मैं डायरेक्शन के साथ चलूंगा। मतलब मैं कुल मिला के कहना चाहता हूं, हम बाइनरी ट्रेडर्स के लिए ट्रेंड तो इंपॉर्टेंट है, ट्रेंड इसलिए इंपॉर्टेंट है ताकि हमें उससे टारगेट का पता लगता है। और डायरेक्शन की बात करूं तो डायरेक्शन इसलिए हमें जरूरी है क्योंकि हमें कैंडल बाय कैंडल ट्रेड करने वाले, सिंगल कैंडल पे हमें ट्रेड करनी है। सो, तो सिंगल कैंडल पे ट्रेड करने के लिए हमारे यू टर्न भी हमें समझने होंगे और ये यू टर्न कहां तक जा सकता है, हमारा टारगेट क्या होगा, वो भी पता होना बहुत जरूरी है। सिर्फ कैंडल और विक इन दोनों के बिहाफ पे आप बाइनरी ट्रेडिंग नहीं कर सकते, ठीक है ना। तो ना पैटर्न, ना सिंगल कैंडल, ना रिवर्सल कैंडल, सिर्फ मैंने कैंडल स्टिक और विक रीडिंग सीख ली और मैं सोच के बैठूं मैं ट्रेडर बन जाऊंगा, नहीं। आपके लिए सबसे इंपॉर्टेंट है मार्केट का स्ट्रक्चर। अगर आपको स्ट्रक्चर नहीं आता तो प्रॉब्लम आएगी। मार्केट के टारगेट्स पता होने चाहिए, मार्केट की डायरेक्शन पता होना चाहिए, कैसे मार्केट नीचे चलते चलते एकदम यू टर्न कर लेती है। मुझे यू टर्न पे ही नहीं पता लगता, ठीक है ना। बड़ी मुश्किल से मेरे को एक ट्रेंडी मार्केट मिलती है, ट्रेंडी मार्केट में मैं ट्रेड करने बैठता तो हूँ, लेकिन मार्केट कब यू टर्न कर लेती है, जो पैसा मैंने यहाँ कमाया मैं यहाँ यू टर्न पे गंवा देता हूँ। लेकिन क्यों, क्यों ऐसा क्यों? क्योंकि मैं तो यही सोच के बैठा हूँ ना कि डायरेक्शन डाउन की है, ठीक है, ट्रेंड डाउन का है, तो मैं ट्रेंड के हिसाब से पुट की ट्रेड ले रहा होता हूँ, तो इसके अंदर बनी हुई सारी बेरिश कैंडल को मैं सोचता हूँ कि मेजर ट्रेंड डाउन है या बेरिश इंगल्फिंग हो गई तो मार्केट अब नीचे जाएगी, लेकिन मार्केट यू टर्न कर चुकी है तो अब डायरेक्शन अप की है, तो अप ट्रेंड में बनने वाले सारे, अप डायरेक्शन में बनने वाले सारे बेरिश पैटर्न फेल होंगे, ठीक है ना, क्योंकि मार्केट यू टर्न कर चुकी है। ये बातें नहीं पता लोगों को, इसलिए बंदे लॉस खाते हैं। इन चीजों को समझो, टारगेट और डायरेक्शन बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, ठीक है ना, ये चीज समझो, ठीक है। तो मैं वीडियो स्टार्ट करता हूं, ठीक है। तो मार्केट ने यू टर्न किया, मेरे लिए ट्रेंड अप का है, लेकिन डायरेक्शन क्या है, डाउन की, ठीक है ना। तो अब देखो मैंने फिर क्या किया, ठीक है। अब मैंने यहाँ पे क्या देखा, ध्यान से देखो, मैं एक यहाँ पे एक हॉरिजॉन्टल जो मेरा एक प्राइस बार है मैं लगा के देख रहा हूं, ये क्या है देखो, एक सेकेंड, ये देखो, ये प्राइस बार लगा के देख रहा हूं। मैं क्यों लगा के देख रहा हूं, ध्यान से समझना ऐसा क्यों है। पहली चीज, मार्केट डाउन डायरेक्शन में चल रही थी, ठीक है, और डाउन डायरेक्शन में चलते टाइम आपने एक चीज नोट करी, जब इस पॉइंट से बायर को रिजेक्शन मिली, सेलर को, सॉरी सेलर को रिजेक्शन मिली और सेलर वीक हुए और बायर रिप्लाई में इंक्रीज हुए, राइट, बायर रिप्लाई में इंक्रीज हुए। इसका मतलब क्या, यहाँ पर सपोर्ट लेवल बहुत स्ट्रॉन्ग है। तब मैंने लाइन लगा के देखी कि यहाँ पे सपोर्ट लेवल कौन सा है। हमारे लेफ्ट हैंड साइड ये जितने भी हायर लोज है ना, हमारे लिए ये बड़े मैटर करते हैं, ये बड़े इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। अब मैंने देखा कि यार यहाँ पर हायर लो है और हायर लो पर एक लुक लाइक एक मारुबोजू टाइप कैंडल आके रुकी है, तो मैंने यहाँ पर लेवल लगा के देखा, ठीक है। ये मैंने ली पहली कॉल की ट्रेड, ठीक है, समझ गए मैंने क्यों कॉल की ट्रेड ली, क्योंकि लेफ्ट हैंड साइड एक हायर लो था, हायर लो पर एक, ये देखो मैं लेवल लगा के भी दिखा रहा हूं, ये देखो ये एक हायर लो था और हायर लो पर ध्यान से देखो, ये हायर लो पर एक, एक लुक लगी, हाँ ठीक है, इसे प्रॉपर मारूबोजू तो नहीं कह सकते, लेकिन एक मिनट मैं बार बार पोज, यही फायदा होता है मेरे को वीएलसी पे बताने का, मैं मार्केट को बार बार पोज कर करके आपकी जितना डीपली समझा सकूं उतना समझा सकता हूं और मुझे भी मजा आता है, ठीक है, जिसको जो सोचना है सोचे, ठीक है ना। अब इस पॉइंट से मेरे को क्या दिखा, सेलर के अंदर स्ट्रॉन्ग रिजेक्शन, ये चीज तो क्लियर हो गई, यहाँ बायर एक्टिव है, पहली चीज। दूसरी चीज, इधर से सेलर को किसने वीक किया, बायर ने, और यहां से बायर आने के बाद क्या बायर कमजोर हुआ या स्ट्रॉन्ग हुआ, ये देखो बायर स्ट्रॉन्ग हुआ, और इन्हीं बायर ने लोअर रिजेक्शन दी सेलर को, इसका मतलब बायर एक्टिव है, इस पॉइंट पर बायर एक्टिव है, वो आने की पूरी कोशिश करेगा, ठीक है ना। और कभी भी ओवर स्ट्रॉन्ग कैंडल किसी लेवल पर रुकती है तो वो रिवर्सल का साइन होता है। और मेरे को कैंडल वाइज क्या सिग्नल मिल गया कि एक ओवर स्ट्रॉन्ग कैंडल आके पहले मेरे को स्ट्रॉन्ग रिजेक्शन मिली, फिर बायर की एंट्री इंक्रीज हो रही है कैंडल, देखो ना ये कैंडल इससे बड़ी है, उसके बाद यही बायर लोअर साइड रिजेक्शन देके अपनी प्रेजेंस शो कर रहे हैं, उसके बाद ओवर स्ट्रॉन्ग कैंडल जाके उसी बायर के घर पे क्लोजिंग दे रही है जहां पे मुझे बायर की प्रेजेंस शो हुई, इसीलिए मैंने यहाँ पे ली कॉल के ट्रेड। देखो कितनी डीपली समझा पाया मैं, क्योंकि मैं पॉज कर दी मार्केट। अब इसको अगर मैं वीएलसी पे ना समझाता तो क्या मैं इतना समझा पाता, मैक्स टू मैक्स एक या दो एग्जांपल दे देता, भाई मेरे को सपोर्ट लेवल दिखा, मैंने यहाँ पर सपोर्ट लेवल पर बायर की सेलर की क्लोजिंग देखी इसलिए मैं कॉल के साथ चला गया, इससे ज्यादा मैं क्या बता पाता। इसलिए मैं वीएलसी वीडियोस बनाता हूँ, क्योंकि मेरा मोटिव रहता है कि जितना हो सके मैं यूट्यूब के जरिए आपको ज्यादा से ज्यादा नॉलेज ट्रांसफर कर सकूं, ठीक है, ठीक है। तो ये हमारी ट्रेड विन हुई, क्लियर, समझ आ गई ना क्यों बनी, क्यों ली मैंने यहाँ पे ट्रेड। इस सपोर्ट लेवल से मेरे को बायर की प्रेजेंट दिख चुकी थी, पहले ही कैंडल्स में दिख चुकी है, तो इधर से मैंने बायर की कॉल की ट्रेड ली, ठीक है। तो पहली ट्रेड हमारी विन हुई, आगे देखते हैं क्या होता है, ठीक है। फिर मैं आगे देख रहा हूं कि ये बायर की कैंडल अगर इस एरिया पर बनी है तो बायर क्या रिवर्सल करना चाहती है या इसको, अब बायर ने क्योंकि न्यू लो लगाया, लेकिन इस एरिया में बुलिश कैंडल बनना एक इंपॉर्टेंट सिग्नल है, बायर कंटिन्यू भी कर सकता है। तो मैं चुपचाप देख रहा हूं कि मार्केट करना क्या चाह रही है, ठीक है। जब मेरा सेटअप रेडी होगा, जब मेरे को price action, अ, बताएगा कि हाँ भाई मेरे को अब यहाँ पर सिग्नल मिल चुका है, स्टोरी बन चुकी है, तभी मैं ट्रेड लूंगा, क्योंकि बाकी टाइम मार्केट को खुद को नहीं पता होता कि कौन वीक और कौन स्ट्रांग होने वाला है। तो उसके बीच में आप लोग <laughs> आप घुसोगे तो मरोगे ही ना। तो मार्केट जब अपना प्रॉपर एक डायरेक्शन या टारगेट या एक कैंडल वाइज स्टोरी बना दे तब ट्रेड लेनी चाहिए। बीच में उनको लड़ने दो, जो वो कर रही है करने दो, इससे पेशेंस लेवल बहुत बढ़ेगा, ठीक है ना। अब देखो, ठीक है, बायर रिप्लाई में इंक्रीज हो रहे हैं, इसका मतलब मुझे ये तो पता लग गया है कि मार्केट में सेलर अभी डायरेक्टली इतनी जल्दी नहीं आने वाले, क्योंकि इस पॉइंट से बायर इंक्रीज हुए हैं और इस एरिया से मुझे पहले भी बायर की प्रेजेंस शो हुई, इसका मतलब हो सकता मार्केट यू टर्न करने की कोशिश करे। अब मैंने ये नेक्स्ट लेवल लगा दिया, ये नेक्स्ट लेवल लगाया क्योंकि यहाँ से सेलर बहुत स्ट्रॉन्ग है। देखो जैसे मैंने, एक मिनट, जैसे मैंने ये पॉइंट ड्रॉ किया था किस लिए, ताकि मेरे को बायर्स की प्रेजेंस शो हो रही थी, ऐसे ही मुझे इस पॉइंट से देखो, इस पॉइंट से मेरे को सेलर की इंक्रीजिंग शो हुई, तो मैंने इसलिए रेजिस्टेंस लेवल लगाया कि मैं देखूं इस पॉइंट पे बायर के अंदर क्या हरकत होती है, किस टाइप की रिजेक्शन आती है, किस टाइप से बायर कंटिन्यू करने की कोशिश करता है या क्या होता है। इसलिए मैं चुपचाप मार्केट को देख रहा था। अभी मैं इस बायर के बाद डायरेक्ट कॉल के साथ नहीं जा सकता। अब कुछ बंदे बोलेंगे सर बायर के साथ बायर इंक्रीज हो गए तो अब आप कॉल के साथ जाओ, नहीं, डायरेक्शन डाउन की है, बात समझो। मैं डायरेक्शन के अगेंस्ट एक ट्रेड ले सकता हूं, ज्यादा मैं ट्रेड नहीं कर सकता, मेरे को डायरेक्शन के साथ ही चलना है, मैं डायरेक्शन के अगेंस्ट नहीं जाऊंगा, चाहे कितना मेरे को कंफर्मेशन दे दे। अब ऐसे तो प्रीवियसली भी बायर रिप्लाई में इंक्रीज हुई, बहुत बार होता है बायर रिप्लाई में इंक्रीज होता है, हो जाता है, लेकिन डायरेक्शन के अगेंस्ट जो जिसकी डायरेक्शन चल रही है वो पार्टी एंटर कर जाती है, जैसे कि ये, ठीक है ना। अब बायर की इंक्रीजिंग को देखे मैं कॉल के साथ चला जाता, मर जाता, क्योंकि सेलर इंक्रीज है, मेरे को जब तक सेलर की हार नहीं दिखती तब तक मैं बायर के साथ नहीं जा सकता। क्लियर। अब सेलर डाउन ट्रेंड के लिए कंटिन्यूशन सिग्नल दे रहा है, ठीक है, देखते हैं क्या हुआ। मार्केट में लोअर हाई शिफ्ट हो रहे हैं, ध्यान से देखो, पहले यहां पे लोअर हाई था, फिर यहां लोअर हाई हुआ, अब मार्केट में अगेन लोअर हाई शिफ्ट हो रहा है, इसका मतलब सेलर कंटिन्यू चलने के लिए रेडी है, मार्केट नीचे जाना चाहती है, ठीक है ना। ठीक है, थोड़ा मैं फास्ट फॉरवर्ड करता हूं, ठीक है, ओ ओ मैंने फास्ट फॉरवर्ड ज्यादा कर दी, ठीक है ठीक है ठीक है। अब देखो मैं दिखाता हूं, एक मिनट, मैंने कर्सर कहां रखा, ये देखो मैंने इस जगह पर कर्सर रखा क्योंकि अब ये पॉइंट क्या है, अब मैं अगर एग्जैक्ट पॉइंट एग्जैक्ट एक लाइन लगा के दिखाऊं, ये मेरा एक जोन है, ये मेरा एक जोन है। पहले सेलर के लिए कंटिन्यूशन सिग्नल था, मैंने बोला था ना डायरेक्शन के साथ चलोगे तो आपकी विनिंग होने का चांस ज्यादा होता है। नेक्स्ट कैंडल बेरिश आई, लेकिन इस कैंडल के अंदर पहले के कंपेयर रिजेक्शन बहुत ज्यादा है, ठीक है। अब बंदे बोलेंगे सर के कैंडल में श्रिंकनेस तो नहीं हुई, हाँ नहीं हुई, देखो ना ये कैंडल प्रीवियस कैंडल के, अब बंदे बोलेंगे कि यार लोअर साइड रिजेक्शन, ये कैंडल वीक हो गई, ये वीक नहीं है, अगर वीक हुई होती तो बॉडी श्रिंक होती, बॉडी श्रिंक नहीं हुई, इसका मतलब सेलर के अंदर सप्लाई खत्म नहीं हुई। लेकिन सोचने वाली बात यह है, अगर इस कैंडल की क्लोजिंग यहां हुई है तो इस नेक्स्ट कैंडल की ओपनिंग साथ क्यों नहीं हुई?
ध्यान से देखो, बड़ा डीपली चीज है। इस कैंडल की ओपनिंग साथ क्यों नहीं हुई? अगर सेलर को कंटिन्यू चलना था, सेलर की सप्लाई खत्म नहीं हुई तो सेलर को ट्रेंड को कंटिन्यू चलना था तो साथ ओपनिंग देता। लेकिन अब गैप अप में दो बातें हैं, अगर ये, अ, next candle gap up opening दे रही है तो इधर कोई जोन नहीं होना चाहिए, लेकिन अगर ये गैप अप दे रही है जोन के ऊपर तो इसका मतलब इसने गैप स्किप किया। अब ध्यान से देखना, मैंने यहाँ पे कॉल की ट्रेड कब ली, जैसी कैंडल ने गैप अप ओपनिंग दी उस टाइम भी मेरे दिमाग में यही था, अरे सेलर ने कंटिन्यू चलना है तब इसने अपनी बॉडी में ओपनिंग दी तो वो नीचे जाएगी। अगर सेलर को नीचे जाना होता तो कैंडल ओपन हुई गैप अप, पहला रूल फॉलो हुआ। लेकिन सेकंड रूल क्या है, फर्स्ट कैंडल को ऊपर जाना चाहिए था, फिर रिजेक्शन खानी चाहिए थी, फिर मैं जाता पुट के साथ, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। कैंडल ने गैप अप ओपनिंग तो दी लेकिन फर्स्ट नीचे गया। ध्यान से देखना, मैं जरा सा पीछे करके दिखाता हूँ, थोड़ा और करता हूँ, ध्यान से देखना। नेक्स्ट कैंडल जैसे ही क्लोज होगी, कैंडल गैप अप ओपन होगी, फर्स्ट जरा सा नीचे से ये देखो, ये देखो, ये खाई ना झटका। और मैं सही, ये देखो मैंने ये लेवल पे कर्सर रखा और मैं समझ गया बाहर यहां से कंटिन्यू करना चाहता है, समझे? इसका मतलब गैप अप ओपनिंग के बाद फर्स्ट कैंडल को नीचे नहीं आना चाहिए था, वो इस लेवल से सपोर्ट लेके ऊपर चढ़ रही है और मुझे यहां से बायर, और एक चीज और ध्यान दो, मुझे इस एरिया से बायर क्या होते दिखे हैं, इंक्रीज होते दिखे हैं। बायर की एंट्री शो हुई, हुई किस लेवल से, सपोर्ट लेवल से। कैंडल ने ओपनिंग सपोर्ट लेवल के ऊपर दी, फर्स्ट नीचे गई, रिजेक्शन खाई, और क्या लोगे इससे ज्यादा कंफर्मेशन और क्या चाहिए? ठीक है, देखते हैं क्या होता है। तो इसी तरीके के भाइयों मैं अपना हर एक नॉलेज को शेयर करता हूँ अपने कोर्स के अंदर, हर एक डीपली चीजें बताता हूँ। जो जो चीजें मैं बता रहा हूँ या शायद मैं कुछ चीजें हैं जो बहुत डीप हैं उनको मैं शायद नहीं भी बता सकता, तो वो सारी चीजें मैंने स्टेप बाय स्टेप अपने कोर्स के अंदर सब कुछ बताया हुआ है, जिसकी फीस भी मैंने बहुत रीजनेबल रखी है। वो चीजें आप डेफिनेटली सीखो, आपको बिल्कुल सक्सेस मिलेगी। डिपेंड करता आपकी प्रैक्टिस कितनी, अ, एक्यूरेट है या कितने आप टाइम दे रहे हो मार्केट को। और इसी तरीके के मैं सिग्नल सर्विसेज भी देता हूँ, तो सिग्नल सर्विसेज अगर आप लेना चाहते हो तो मार्केट में जो पिन मैसेज है, ओ सॉरी, जो मेरा टेलीग्राम में जो पब्लिक चैनल है उसके अंदर जो पिन मैसेज है उसके अंदर सारी आपको डिटेल मिल जाएगी कि आप कैसे मार्केट के अंदर मेरा सिग्नल सर्विसेज ले सकते हो। ठीक है, अब यहाँ पे मैंने अगेन एक पुट की ट्रेड ली। देखो मार्केट की मैं इसे मैनिपुलेशन बोलूंगा, मैं इसे फुल मैनिपुलेशन बोलूंगा, ध्यान से देखना। इस लोअर हाई से आए हुए सेलर्स क्या खत्म हुए? अभी तक खत्म नहीं हुए। Over strong candle lower high पर रुकी, एग्जैक्ट लोअर हाई पर रुकी है, और इस जोन को मैं ड्रॉ करके दिखाता हूं। ये जोन कहां है? ये जोन है। ओहो एक मिनट, ये जोन है, ठीक है। तो कैंडल ने इस जोन पे क्लोजिंग दी, ठीक है। इस जोन पे क्लोजिंग देने के बाद नेक्स्ट कैंडल ओपन कहाँ हुई, ध्यान से देखो, गैप अप, समझे। तो गैप अप के बाद मैंने नीचे आई और रिजेक्शन भी देखी, तभी मैं यहां से कॉल के साथ गया, क्योंकि और सॉरी पुट के साथ गया, हाँ, क्योंकि मार्केट ने लेफ्ट हैंड साइड वाले लोअर हाई पे क्लोजिंग दी, गैप अप ओपनिंग दी। अब देखो गैप अप होता तो वो इस जोन को स्किप करता। मैं ये लाइन लगा के इसलिए दिखाना चाहता हूं आपको कि कैंडल ने गैप अप ओपनिंग दी, फिर भी वो जोन पे ही बैठी हुई है। ध्यान से देखो, ये जोन में ही ओपनिंग दी है इसने, तो सेलर को आना चाहिए ना, इसलिए मैंने यहाँ पे एक पुट की ट्रेड ली, जो कि मेरी आई थिंक लॉस हुई है। ये इसे मैं मैनिपुलेशन बोलूंगा, इस तरीके से होना नहीं चाहिए था। कैंडल ने लोअर हाई पे क्लोजिंग दी लेफ्ट हैंड साइड वाले और प्रॉपर सेलर एरिया में ओपनिंग दी और फर्स्ट, अ, अ, नीचे भी आई, तो मेरे को तो ये कंफर्म हो गया ना कि बायर को ऊपर जाने के लिए रिजेक्शन की नीड नहीं है, क्योंकि वो डायरेक्ट अपने घर पे बैठी है, सेलर डायरेक्ट अपने घर पर बैठा है, इसलिए मैंने यहाँ पे डायरेक्ट पुट की ट्रेड ली, क्योंकि मेरे को रिजेक्शन की नीड नहीं लगी, इसलिए मैं यहाँ पे पुट के साथ गया। बट यहाँ पे end of the time buyer enter कर जाएंगे, जो कि मुझे बड़ा अजीब लगा कि कैसे हो सकता है कैंडल ने क्लोजिंग उस जोन पे दी, कैंडल ने गैप अप ओपनिंग दी, अब सेलर का एरिया था तो मुझे रिजेक्शन की नीड नहीं थी, मैं सेलर के साथ गया। बट हाँ, मेरी एंट्री पॉइंट भी बहुत गलत है, बट फिर भी मेरे को यार ये बुलिश कैंडल की एक्सपेक्टेशन नहीं थी। एंड ऑफ द टाइम ये बुलिश बन जाएगी, ठीक है, ये बुलिश बन गई। ये चीज बड़ी अजीब है, अब इसे मैं क्या बोलूं, मैनिपुलेशन बोलूं, क्या बोलूं, मुझे नहीं समझ आई क्यों इस कैंडल को बेरिश बननी चाहिए थी, डेफिनेटली एक बेरिश कैंडल बननी चाहिए थी। यहाँ पे मेरा एक लॉस हुआ, ठीक है, ठीक है। आगे देखते हैं क्या किया मैंने, थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड करता हूँ। देखो मेरे को समझ नहीं आ पाई कि ये क्या हुआ, तो मैं पूरा जोन ड्रॉ करके देख रहा था। ये देखो देखो देखो, मैंने जोन, ओहो एक सेकेंड, ये देखो जोन ड्रॉ किया, ये देखो जोन का हाई, ये कैंडल ने अभी भी जोन के अंदर ही ओपनिंग दी हुई है इस कैंडल ने, सेलर क्यों नहीं आए नहीं समझ आई, ठीक है ना। चलो कोई बात नहीं, हो जाता है, इतनी चीजों को ज्यादा सीरियस नहीं लेना चाहिए, ठीक है। फिर मैं प्रॉपर जोन लगा के देख रहा था, क्योंकि अब मेरे को लॉस रिकवर करना है तो मेरे को बहुत शॉर्ट ट्रेड चाहिए, इसलिए मैं वेट कर रहा था कि मैं कोई एक ऐसा पॉइंट पकड़ूं कि जहां से मेरे को बहुत एक शॉर्ट ट्रेड पकड़ूं जहां से मुझे विनिंग ही हो, क्योंकि लॉस अब मैं देखना नहीं चाहता। एक लॉस हुआ, दूसरा मेरे को विन ही चाहिए, ठीक है। फिर मैंने पूरा जोन लगाया कि यार मार्केट इस पॉइंट से भी रिजेक्ट हो सकती है, ठीक है।
अब अगर मैं इसको पिन बार को वीक बोलूं तो मेरे लिए फिर एग्जॉशन है, लेकिन मैं इसको वीक कैसे मानूं? अगर ये वीक होती तो ये लेवल से बाहर ऊपर ना जा पाते। नहीं, मैं इसको कुछ नहीं <laughs> समझ सकता, ठीक है ना। यहाँ से सेलर ने दोबारा एंटर करी, जैसे लेफ्ट हैंड साइड वाला जो मैंने लेवल ड्रॉ करा था लोअर हाई के टूटने के बाद एक रिट्रेसमेंट कैंडल एंटर हो रही है, ठीक है। अब रिट्रेसमेंट कैंडल एंटर हो रही है तो मैं लेफ्ट हैंड साइड फिर एक लेवल चेक कर रहा था कि मुझे ये ओवर स्ट्रॉन्ग कैंडल कहाँ रुक सकती है, मुझे ये पता चले, ठीक है। मैंने ये लेवल देखा कि मेरे को ये एसएनआर दिखा, मैंने इस एसएनआर को देखा कि मार्केट में यार ये एसएनआर से मुझे ट्रेड मिल सकती है, क्योंकि बायर ने अभी तक हार नहीं मानी तो बायर एंट्री करने की कोशिश करेगा, इसलिए मैंने यहाँ पर ये लेवल ड्रॉ किया, ठीक है। अब मेरा यह पुट की ट्रेड लेने का रीजन समझो। यहाँ पे मैंने ली एक पुट की ट्रेड। देखो अगर मैं पीछे कर्सर लगा के देख, पीछे दिखाऊं तो देखो मैंने कर्सर कहाँ लगा रखा है। मैंने कर्सर इसलिए यहाँ लगा रहा था, लग, रखा था कि अगर सेलर की कैंडल, देखो एक मिनट मैं बताता हूँ, अगर सेलर की कैंडल मेरे को यहां पे क्लोजिंग देती तो डेफिनेटली मैं बायर के साथ जाता। क्यों? ये क्या है? करेक्टिव वेव। करेक्टिव वेव ने अभी तक मोमेंटम लॉस नहीं किया, तो बायर इस लेवल से एंट्री लेगा, इस एसएनआर से बायर एंट्री करने की कोशिश ले करेगा, इसकी गारंटी है ये ओवर स्ट्रॉन्ग कैंडल। बट इस कैंडल ने क्या किया? इस कैंडल ने दिया गैप, बना दिया गैप, और ना गैप डाउन हुई ना गैप अप हुई, इसलिए मैं पुट के साथ, मेरे को इस लेवल से ऊपर पुट की एंट्री चाहिए थी, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे पुट की ट्रेड ली क्योंकि मार्केट में गैप था। देखते हैं क्या होता है। ये बाय लक जीता हूं मैं, इसमें <laughs> मैं क्या बोलूं, इसमें कोई बहुत बड़ा तीर नहीं मारा, ये बाय लक जीता हूं मैं, क्योंकि मेरे को एक्सपेक्टेशन थी कि ये ले-, ये गैप फिल होगा, ठीक है ना, क्योंकि बिल्कुल सेलर ने लेवल पे क्लोजिंग नहीं दी थी, गैप क्रिएट करा था, तो मेरे को ये, अ, उम्मीद थी कि ये गैप फिल होगा, तो मैंने पुट की ट्रेड प्लेस करी, बट बाय लक मेरी बहुत सेफ्टी मार्जिन से पुट की ट्रेड लग गई, बट मैं बहुत सेफ्टी मार्जिन से जीता हूँ। देखते हैं क्या होता है। मेरे को उम्मीद थी कि ये गैप फिल होगा, देखो ये गैप फिल करने भी गई, लेकिन लास्ट ऑफ द टाइम फिर पलट गई, ठीक है। ठीक है, मेरा ये लेवल भी रेडी है क्योंकि मेरे को पता है सेलर इस लेवल के नीचे। अब देखो ये ट्रेड हमारी विन हो गई। हाँ मैं मानता हूँ ये बाय लक विन हुई, इसमें कोई मेरा कोई बहुत कोई स्ट्रॉन्ग रीजन नहीं था, या मेरी बहुत शॉर्ट ट्रेड नहीं मैं कह सकता इसको, क्योंकि साफ दिख रहा है ये बाय लक जीता हूं मैं, ठीक है ना। तो जो है सो क्लियर है, ठीक है। अब मैंने यहाँ पे ली एक, देखो ध्यान से, ठीक है, ये हमारी ट्रेड भी नहीं हुई, ये ली मैंने पुट की ट्रेड। अब पुट की ट्रेड लेने का रीजन समझो, मैंने यहाँ पर पुट की ट्रेड इसलिए ली, मार्केट, मार्केट नीचे आ रही थी, नीचे आते आते मार्केट ने एक, अ, बायर का एक स्ट्रॉन्ग एक फेस आया, एक बायर का फेस आया, उसके बाद सेलर वापस इस एसएनआर के नीचे आए और बायर ने अगर इस गैप को फिल नहीं किया, वैसे मेरे को उम्मीद थी ये गैप फिल होगा, ये वाला गैप यहां तक का ये गैप फिल होगा, बट ये गैप फिल नहीं हुआ। उसके बाद बायर आए। अब बायर का फर्ज क्या बनता था कि भाई जो सेलर इस लेवल के नीचे आए हैं, इस लेवल के, बायर को इस लेवल के ऊपर जाना चाहिए था, लेकिन बायर इस लेवल के ऊपर नहीं जा पाए, समझे, बायर इस लेवल के ऊपर नहीं जा पाए। कैंडल ने ओपनिंग गैप डाउन बायर के जोन में नहीं दी, ध्यान से समझो, ये मत समझना आप, अ, अगर ये बायर का जोन है और कैंडल गैप डाउन ओपनिंग दे रही है तो बायर कंटिन्यू करना चाहता है। अगर बायर को कंटिन्यू करना ही होता तो बायर इस लेवल के जोन के ऊपर क्लोजिंग देते। ये सेलर के लिए गैप डाउन है क्योंकि बायर की ओपनिंग अगर साथ होती तो मे भी वो नीचे जाके रिजेक्ट होके बुलिश कैंडल बना देती, इसलिए वो अपने जोन में बैठ रही है ताकि मैं नीचे जा सकूं, इसलिए मैंने यहां पर पुट की ट्रेड ली। मैं दोबारा से इसको ना थोड़ा सा पीछे करके दिखाता हूं, ये देखो कैंडल ओपन होते ही डायरेक्ट नीचे ही आ गई। क्यों? मैंने आपको क्या बोला था, अभी पीछे एक ट्रेड ली थी हमने, आई थिंक कौन सी थी, आ, शायद हाँ ये वाली थी। इसमें मैंने क्या बोला था, अगर कैंडल अपने जोन में ही ओपनिंग दे रही है तो मुझे रिजेक्शन की नीड नहीं है, वो जानबूझ के अपने जोन में, ये पूरा एसएनआर है, ये अपने जोन में ही ओपनिंग दे रही है तो मेरे को रिजेक्शन की नीड नहीं है, मेरे को डायरेक्ट मैं सेलर के साथ जा सकता हूँ, ठीक है ना। देखते हैं क्या होता है। ठीक है, रिजेक्शन मिल रही है, मेरे को उम्मीद है कि सेलर नीचे आया है, बायर ऊपर जाने में कामयाब नहीं हो पाए, स्ट्रॉन्ग रिजेक्शन है, सेलर ने एंट्री भी बहुत स्ट्रॉन्ग करी है, इस बायर को यहां पर ऊपर जाने से रोका और सेलर ने ओपनिंग भी अपने जोन में करी है, तो मेरे को पूरी उम्मीद है ये बेरिश कैंडल बननी चाहिए, इसलिए मैंने यहां पर एक पुट की ट्रेड ली। ठीक है, रिजेक्शन आ रही हैं, लेकिन मेरे को उम्मीद है कि इंपल्सिव यहां से आप कंटिन्यू कर जाना चाहिए <clears throat> या मार्केट यू टर्न करने की पूरी कोशिश कर रही है। ठीक है, ठीक है, ठीक है, यस, ये ट्रेड हमारी विन हो गई। ठीक है, आ, ठीक है, तो कुछ ट्रेड्स मैंने आई थिंक 5 ट्रेड लिए हैं, 5 में से 4 विन हुई हैं, एक बाय लक हुआ, एक लॉस हुआ, बाकी 3 विन हुई। ठीक है ना। तो अगर इसी तरीके की नॉलेज चाहते हो तो डेफिनेटली मुझे, अ, फॉलो करो, मेरे जितना भी मैंने अपने कोर्स में समझा रखा है वो चीज़ों को ऑब्जर्व करने की कोशिश करो, मेरे सिग्नल्स को लेने की कोशिश करो, जितना हो पाएगा मैं अपनी तरफ से बेस्ट देता हूँ। ठीक है ना। तो आज के लिए इतना काफी करते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करना, लाइक भी नहीं करते <laughs> जरूर करना। ठीक है, आज के लिए इतना काफी करते हैं। ठीक है, ओके, बाय।
Spent all my.
Life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.